दोस्तों, आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे पूरे के पूरे 10 GADGETS के बारे में। यार, जिसमें से कुछ तो बहुत महंगे हैं और सस्ते नहीं यार, सस्ते तो एक भी नहीं है, सारे के सारे अच्छे वाले लेकर आया हूं मैं आज। तो स्टार्ट करते हैं वीडियो। नंबर 10 पर है लोमो। ये मिनी रोबोट आपके लिए एक ट्रांसपोर्टर रोबोट होगा जिसके ऊपर आप बड़े आराम से खड़े होकर खुली हवा का सफर कर पाएंगे। और हाँ, ये आपकी आवाज भी पहचानेगा और आप अकेले भी इसे जो भी एक्टिविटी बोलोगे ना वो पूरी की पूरी पूरी करेगा ये। इसके अलावा आप आराम से खड़े होकर आप इस पे 15 से 18 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से आए हाय हाय मजे ले सकते हो यार। और क्या, इसमें ऑटोमेटिक फॉलो फीचर भी है, यानी कि आप पैदल चलते रहेंगे और ये आपके पीछे पीछे डॉगी की तरह दुम हिलाते हिलाते आपके पीछे आ जाएगा। बट बाय the way इसके दुम नहीं है, ये आपको फॉलो करेगा बस। टेक्नोलॉजी है यार, रोबोट है। Number 9, crown cruiser. दोस्तों, लाइफ टाइम की वारंटी के साथ कार्बन फाइबर के मजबूत मटेरियल से बनी हुई ये इलेक्ट्रिक बाइक कई सारे एडवांस फीचर के साथ लैस है। अगर आप अपने लिए एक इलेक्ट्रिक स्टाइलिश बाइक खरीदना चाहते हैं तो यकीन मानिए ये बिल्कुल परफेक्ट है आपके लिए। लेकिन इसके लिए आपको अपनी किडनी भी बेचनी पड़ सकती है। यार देखो, एप्पल के लिए ही किडनी बेचनी पड़े ऐसा जरूरी नहीं है, दुनिया में और भी चीजें हैं। <laughs> खैर, इस इलेक्ट्रिक बाइक को अपने मोबाइल से भी कनेक्ट कर सकते हैं। High performance motor, advance suspension system, stylish geometry जैसे फीचर्स के साथ में यहाँ ये ई बाइक लैस है। Number 8, Ferrari 458 engine PC case. दोस्तों, फेरारी की सन 2009 में आई multi award winning car Ferrari 458, जो कि सिर्फ परफॉर्मेंस में ही बेहतरीन नहीं थी बल्कि दिखने में भी यार काफी ज्यादा खूबसूरत है और इतना ही लाजवाब है इसका इंजन। लेकिन स्क्रीन पर जो दिख रहा है ना, स्पोर्ट्स कार का इंजन नहीं है, ये एक पीसी केस है जिसका साउंड काफी ज्यादा लाजवाब होने वाला है। इस पर मल्टीपल कलर के लाइटनिंग सेटअप्स की गई है और हूबहू इसे फरारी के कार के इंजन के जैसा बनाया गया, जो बिल्कुल यूनिक पीसी केस है। अगर आप एक मैकेनिकल इंजीनियर हैं और आपको ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री से बहुत ही ज्यादा प्यार है तो यार एक बात बोलूं, आप अपने कंप्यूटर के पास काम करने के लिए एक पीसी केस जरूर रख सकते हैं। Number 7, JMTF sneaker V2। Sneaker shoes बहुत अच्छे लगते हैं, लेकिन कुछ क्रिएटिव लोगों ने स्नीकर का पीसी केस भी बना दिया है। जी हाँ यार, लोग तूफानी करने में पीछे नहीं रहते हैं, जिसमें लाइटनिंग और बॉडी फ्रेम के मटेरियल को बहुत ही अल्टीमेट तरीके से ना स्नीकर का रूप दिया गया है। वाकई में है जबरदस्त। ये बिल्कुल यूनिक और डिफरेंट पीसी केस आपके डैशबोर्ड पर रख सकते हैं और इसमें इंटेल का कोर आई सेवन प्रोसेसर यूज किया गया। इसे आपकी कंप्यूटर टेबल पर देखकर लोग हैरान हो सकते हैं। अगर आप डब्बे जैसी पीसी केस को हटाकर कुछ बेहतरीन चीजें अपने पास रखना चाहते हैं तो ये सही है यार, गजब की चीज है ये, यूनिक है, जो बहुत ज्यादा इंटरेस्टिंग हो तो इसे रख सकते हैं। नंबर 6, एक्स मास। यार दोस्तों, कलरफुल क्यूब से अगर आप अपना माइंड फ्रेश नहीं कर पा रहे हैं तो आपका दिमाग अब इस पुराने पजल कलरफुल क्यूब में नहीं लगता है, है ना। तो आपके लिए लाइटनिंग और बिल्कुल डिफरेंट तरह के बॉडी वाला यहां इंटेलिजेंट क्यूब आ गया है। इसमें कुछ इंडिपेंडेंट मोटर लगी हुई है और एक मोटर के पैनल के ऊपर 9 ट्यूब्स दिखते हैं।
और ये यहाँ पर हाई विजिबल लाइट्स के साथ अवेलेबल है और यहाँ पर यार बिगिनर्स के लिए इंडिकेशन साउंड भी रखा गया है। जी हाँ, step by step solving instruction, auto scrambling, time recording जैसी चीजें आपको इसमें साथ में मिल जाएंगी, जिसकी वजह से आपका दिमाग तो फ्रेश होगा ही और आप पजल समझने में दूसरों से काफी ज्यादा आगे निकल जाएंगे, यानी आपके दिमाग को काफी स्ट्रॉन्ग कर देगा ये। नंबर फाइव, नेकी। दोस्तों, जो लोग ना अपने महंगे और खूबसूरत दिखने वाले मोबाइल फोन को प्रोटेक्ट तो करना चाहते हैं, लेकिन उस पर फोन केस लगाना उन्हें बिल्कुल भी पसंद नहीं है, उन लोगों के लिए यहां पर वर्ल्ड्स थिनेस्ट फोन केस आ गया है। इसे अपने मोबाइल पर लगाने के बाद आपको जरा भी नहीं लगेगा कि यार मोबाइल के फोन के ऊपर आपने कुछ अलग सी चीज लगा रखी है। आपको बिल्कुल नेचुरल फील देगा जैसा मोबाइल आपने पहली बार पकड़ा था। साथ ही आप मोबाइल फोन को 360 डिग्री एरिया प्रोटेक्शन प्रोवाइड कर सकते हैं। इसे बनाया गया है थर्मोफॉर्म्ड पॉलीकार्बोनेट की मदद से, जो आपके मोबाइल फोन को स्टेबिलिटी और सेफ्टी प्रोवाइड करता है। इसे लगाने के लिए आपको बस एक मिनट चाहिए यार, और कोई तूफानी काम नहीं करना है, बहुत सिंपल है ये, और आप एक मिनट में ही इसे निकाल भी सकते हैं। इसके साथ ही आपको दो साल की वारंटी भी मिल जाएगी। हाँ, वारंटी मिल रही है तब तो ट्रस्ट करना बनता है, है ना। Number four, BP doctor med. अब यार दोस्तों ऐसा है कि आजकल ना हर कोई हेल्थ कॉन्शियस हो गया है और हर व्यक्ति अपनी बॉडी की एक्टिविटी ट्रैक करना चाहता है, तो आपको अपने रिस्ट पर ये स्मार्ट वॉच जरूर बांध लेना चाहिए। यहां ये स्मार्ट वॉच 24 इंटू सेवन आपके बॉडी के ब्लड प्रेशर की मॉनिटरिंग करता रहेगा। ट्रैकिंग के वक्त यहां हाई एक्यूरेसी प्रोवाइड करता है ये, और इसके मैनेजमेंट के लिए आपको एप्लीकेशन भी मिलेगा। एक बार की चार्जिंग करने के बाद ये स्मार्ट वॉच आपको सात दिन तक का बैकअप प्रोवाइड करती है। Number three, mini pupper. Dog shaped quadruped robot आपके बच्चों के लिए एक बेहतरीन मिनी रोबोट होगा। जी हाँ, जो स्कूल वाले भी बच्चों की लर्निंग में यूज कर सकते हैं और घर में भी इसके साथ बच्चों को लर्निंग कराई जा सकती है। यहाँ सेल्स नेविगेशन सिस्टम के साथ मैच किया गया है और इसमें रियल टाइम ट्रांसमिशन देने वाला कैमरा भी लगाया गया है। यहाँ ये अपने छोटे से चार पैरों के साथ ऑब्स्टेकल अवॉइडेंस फीचर भी अपने साथ रखता है। बच्चों की रोबोटिक लर्निंग एक्टिविटी के लिए ये रोबोट बहुत ज्यादा काम का है। इसके छोटे-छोटे पैरों को चार अलग-अलग तरह की एक्टिविटी कराई जाती है। यहाँ ये तेजी से चल भी सकता है और बहुत धीमा भी। नंबर टू, गोमर। ये पहला ऐसा सॉफ्ट रोबोट है जो आपको फैमिली के हर एक मेंबर को अपनी तरफ अट्रैक्ट भी करता है और एंटरटेन भी करता है। यहाँ स्टीम एजुकेशन के लिए भी है और एंटरटेनमेंट के लिए भी है। आपके बच्चों की recognise emotions, play games, learn graphic programming जैसी चीजों के लिए इस छोटे से रोबोट का इस्तेमाल कर सकते हैं। ये रोबोट आपकी फैमिली के साथ में इमोशनली कनेक्ट हो जाता है और रिएक्ट भी करता है। Number one, sky prowler two. Vertical landing और टेक ऑफ फीचर के साथ बनाया गया ये क्वाडकॉप्टर एक एरोप्लेन की बॉडी के जैसा अपना बॉडी फ्रेम रखता है और अपने पुराने वेरिएंट से बहुत ज्यादा अपग्रेड करके बनाया गया। इसमें फोर के कैमरा लगा हुआ है जो थ्री डी स्टेबलाइजेशन प्रोवाइड करता है और अपने पुराने वेरिएंट से ये हंड्रेड ग्राम लाइटर है और इसका विंग फोल्डेबल है।
इसकी कंट्रोलिंग रेंज 16 किलोमीटर की है और इसकी flying top speed 15 kilometre per hour की है और एक बार की चार्जिंग में ना ये 20 मिनट तक लगातार उड़ाया जा सकता है। अगर आप एक बढ़िया क्वाड कॉप्टर लेना चाहते हैं, वो भी एरोप्लेन के जैसा दिखने वाला, तो उसके लिए ये बहुत ही बेहतरीन है। तो दोस्तों, आपको वीडियो कैसी लगी और इनमें से सबसे अच्छा गैजेट कौन सा लगा जिसे आप लेना चाहेंगे, आप हमें नीचे कॉमेंट करके जरूर बताइए। और।